तो अब आपकी 6.2 टॉपिक के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि आपका Nutrition. तो सबसे पहले देखते हैं Nutrition होता क्या है और ये क्यों एसेंशियल है हमें पढ़ना। तो आपका तो Nutrition क्या है, एक टॉपिक है, ठीक है, और मेरा Nutrition एक सब्जेक्ट है, ठीक है। अब मैं एक Nutrition को एज ए सब्जेक्ट में पढ़ रहा हूँ, ठीक है, और आपका क्या है, ये एक 6.2 टॉपिक। तो जैसे जैसे अगर आप आगे जाते हैं तो ये चीज़ें आपको और एक डीप में आपको चीज़ें पढ़ने के लिए मिलेंगी, तो अभी से ये चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो देखिए Nutrition का, अ, इम्पोर्टेंस क्या है और Nutrition क्यों ज़रूरी है हमें जानना। तो Nutrition है क्या, पहले ये देखना है। Nutrition वो सारी चीज़ें इन्वॉल्व आज हो जाती हैं Nutrition के अंदर जो आपकी बॉडी को किसी ना किसी तरह अफेक्ट कर रही हैं, ठीक है, इन अ पॉजिटिव वे भी आप कह सकते हैं। अ, जैसे कि, अ, न्यूट्रिएंट्स जो हैं आपके, जैसे कार्ब्स हो गए, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, ठीक है, विटामिन्स, ये सभी आपके जो एब्जॉर्ब कर रही है बॉडी, ठीक है, वो सब हमारा किसके अंदर आता है, Nutrition के अंदर आता है। अब चाहे वो आप एनिमल्स की बात करें, चाहे आप ह्यूमंस की बात करें, ठीक है, सिमिलर थिंग है दोनों के अंदर। तो अब ये सारी चीज़ें हमारी Nutrition के अंदर आती हैं। अब Nutrition के अंदर अगर मैं प्रोसेस वाइज बात करूँ तो क्या-क्या आ सकता है, तो Nutrition के अंदर आपका आ सकता है इंजेशन, ठीक है, खाना, खाना मतलब, ठीक है, इंजेस्ट करना, ठीक है। उसके बाद Nutrition के अंदर आपका आ सकता है डाइजेशन, डाइजेशन भी आपका एक Nutrition का ही पार्ट है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आ सकता है एब्जॉर्प्शन, वो जो खाना आपने डाइजेस्ट करा है, ठीक है, जो भी फूड आपने डाइजेस्ट किया है उस चीज़ का क्या करना, एब्जॉर्ब करना उस चीज़ को। फॉर एग्जांपल आपने कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट आपने क्या करे, डाइजेस्ट करे, ठीक है। अ, अभी पहले मैं आपको कार्बोहाइड्रेट बता दे, बताऊंगा, अभी आगे खैर डिटेल में बताऊंगा, अभी आप ऐसा याद कर लीजिए कुछ होता है तो वो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट आपने सिंपल में कन्वर्ट करे, ठीक है, तो उन सिंपल का ही एब-, एब्जॉर्ब करना, आपकी बॉडी जब उन्हें एब्जॉर्ब कर लेती है उसे हम क्या बोलेंगे, एब्जॉर्प्शन, ठीक है। और फिर लास्ट में हमारा क्या आता है, एसिमिलेशन, ठीक है। तो एसिमिलेशन के अंदर, अ, जो आपने चीज़ें एब्जॉर्ब करी हैं उन्हीं का यूज़ करना, ठीक है, और एनर्जी प्रोवाइड करना बॉडी को, उनका यूज़ करते रहना, ये क्या है हमारा एसिमिलेशन। तो ये सारे पार्ट ही हमारे मिलकर के क्या बनाते हैं, Nutrition का पार्ट बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि Nutrition कितना इंपॉर्टेंट है, कितना असेंशियल फैक्टर है किसी भी ऑर्गेनिज्म की लाइफ के अंदर। तो अब ये Nutrition हमारा किस किस टाइप का है और ये कैसे अफेक्ट कर रहा है वो देखते हैं। सबसे पहली बात आती है कि जो हमारे डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स हैं वो हमारा फूड कैसे ले रहे हैं, वो कैसे ऑब्टेन कर रहे हैं फूड, वो भी हमारा, अ, डिपेंड करता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल, अ, हमारे दो टाइप के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, अगर मैं ब्रॉड एस्पेक्ट में बात करूं तो सबसे पहले ऑटोट्रॉफिक और नेक्स्ट हमारे होते हैं हेटरोट्रॉफिक, ठीक है। इन्हीं के बेसिस पर हमारा Nutrition जो है वो भी हमारा दो पार्ट के अंदर ही डिवाइड हो जाता है। एक तो होता है ऑटोट्रॉफिक टाइप का Nutrition और एक होता है हमारा हेटरोट्रॉफिक टाइप का Nutrition. Autotrophic टाइप के Nutrition के अंदर क्या होता है कि जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं, ठीक है, वो अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं। और इसके अंदर एग्जाम्पल के लिए हमारे कौन आ जाते हैं, सच एज प्लांट्स, ठीक है, जो भी हमारे ग्रीन प्लांट्स होते हैं वो सब हमारा फूड खुद प्रिपेयर करते हैं। प्लांट्स के अलावा कुछ बैक्टीरियाज भी हैं, ठीक है, और और भी कुछ एनिमल, और भी कुछ हमारे ऑर्गेनिजम्स हैं जो अपना खाना खुद प्रिपेयर करते हैं, ठीक है, भले ही वो ऑक्सीजेनिक हो या एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस हो, वो अभी अभी हम आगे देखेंगे, ठीक है। हेटरोट्रॉफिक के अंदर कौन आते हैं? हेटरोट्रॉफिक के अंदर वो एनिमल्स आते हैं जो अपने खाने के लिए, अपनी नीड के लिए जो ऑटोट्रॉफ पर डिपेंड रहते हैं। अब इनके अंदर कौन आ सकते हैं? इनके अंदर हम ह्यूमन्स आ सकते हैं, ठीक है, ह्यूमंस के अलावा और कौन आ सकते हैं? एनिमल्स, बाकी जो काउ है, ठीक है, बाकी गोट, ये सब सभी एनिमल्स आपके आ सकते हैं, ठीक है, लायंस, ये सब आपके किसके अंदर आ गए? हेटरोट्रॉफ्स के अंदर आ गए। इसके बाद आपका एक सैप्रोफाइट्स भी आते हैं, ठीक है, वो डेड डिकिंग जो मैटर है उसके ऊपर हमारा डिपेंड रहते हैं, तो उसके बारे में अभी हम बात नहीं करेंगे। तो ये बेसिकली ब्रॉड टाइप में आपका Nutrition दो टाइप में है, ऑटोट्रॉफिक एंड हेटरोट्रॉफिक, ठीक है। अब यहाँ पर आपकी एक टर्म आती है एंजाइम्स, ठीक है, एंजाइम्स क्या होते हैं और ये कैसे असेंशियल होते हैं वो देखना ज़रूरी है। तो मुझे नहीं लगता कि अभी तक आपने नाम सुना होगा कभी भी इससे पहले एंजाइम्स का। तो देखिए एंजाइम्स क्या होते हैं, अपने केमिस्ट्री में हो सकता है कि आपने कैटलिस्ट तो वर्ड ज़रूर सुना ही होगा, ठीक है। कैटलिस्ट क्या होते हैं? तो कैटलिस्ट अगर आपने केमिस्ट्री में सुना होगा तो कैटलिस्ट का फंक्शन क्या होता है? कैटलिस्ट हमारे किसी भी केमिकल रिएक्शन को अल्टर करते हैं, ठीक है, या तो उसे क्या कर देंगे, इंक्रीज़ करेंगे, या उसे क्या कर देंगे, डिक्रीज़ कर देते हैं, ठीक है। इंक्रीज़ करते हैं तो प्रमोटर बोल देते हैं, डिक्रीज़ करते हैं तो इनहिबिटर्स बोल देते हैं। तो बेसिकली कैटलिस्ट का काम क्या होता है, to alter the rate of the reaction. तो अब क्या होता है कि जो हमारे एंजाइम्स हैं वो भी हमारे कैटलिस्ट की तरह ही काम करते हैं। ये इनफैक्ट जो हमारे एंजाइम्स हैं ये हमारे बायो कैटलिस्ट हैं। क्या है ये हमारे, ये बीसी से मतलब और कुछ नहीं, बायो कैटलिस्ट है, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे बायो कैटलिस्ट हैं। बायो कैटलिस्ट मतलब बायो क्यों लगाया, क्योंकि हम बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री तो पढ़ नहीं रहे हैं, बट बायोलॉजिकल प्रोसेस के अंदर भी कहीं ना कहीं केमिस्ट्री इन्वॉल्व है, ठीक है। तो ये वो बायोलॉजिकल कैटलिस्ट हैं जो कि हमारे बायोलॉजिकल रिएक्शन को क्या करते हैं, कैटलाइज करते हैं। तो एंजाइम्स वो होते हैं। अब बात आती है एंजाइम्स तो समझ में आ गया डेफिनेशन क्या है, एंजाइम्स का फंक्शन क्या है और एंजाइम हमारे किस चीज़ के बने होते हैं, ये चीज़ें देखनी है। तो देखिए एंजाइम्स जो है मोस्टली हमारे प्रोटीन्स के बने होते हैं, ठीक है। किसके बने होते हैं? प्रोटीन्स के बने होते हैं। अब यहाँ पर एक और नई चीज़ आ गई भाई, प्रोटीन्स क्या होते हैं, बहुत वर्ड सुना है प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं प्रोटीन्स। प्रोटीन समझने के लिए आपको समझना होगा अमाइनो एसिड्स क्या होते हैं, ठीक है। तो ये एक थोड़ा सा अभी आपके सिलेबस में इतना सब कुछ है नहीं, तो मैं सिर्फ आप ये समझ लीजिए कि प्रोटीन्स जो है ये हमारी मस्कुलर ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। आपने सुना भी होगा, ठीक है, जितने भी आपके जिम में अगर आप जाते हैं या आपके दोस्त जाते हैं तो देखा होगा आपने वो प्रोटीन्स लेते हैं। तो प्रोटीन आपकी मस्कुलर ग्रोथ के लिए होते हैं, बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है ये, ठीक है। तो और ये जो प्रोटीन्स हैं ये हमारे किसके बने हुए होते हैं, ये हमारे अमाइनो एसिड्स के बने हुए होते हैं, अमाइनो एसिड्स के, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बहुत सारे अमाइनो एसिड्स को जोड़ता चला जाऊं तो ये लास्ट में हमारा क्या बन जाता है, एक पॉलीपेप्टाइड और या फिर प्रोटीन आप इसे कह सकते हैं, वो हमारा बन के तैयार हो जाता है, ठीक है।
तो ये सब मिल करके हमारा प्रोटीन बन गया। अब प्रोटीन और एंजाइम में अंतर क्या है? अभी प्रोटीन ने एंजाइम कैसे बनाए? अब इन प्रोटीन्स के पास कुछ एक्टिव साइट होती है, ठीक है। एक्टिव साइट का मतलब क्या है? कि कुछ ना कुछ ऐसी साइट होती है, कुछ ना कुछ ऐसी, जैसे मान लीजिए ये हमारा कोई एक प्रोटीन है और ये इसकी एक अलग सी साइट है यहाँ पर, ठीक है, एक अलग मतलब एक स्पेसिफिक जगह, ठीक है। ये क्या हो गई हमारी इसकी एक्टिव साइट। यहाँ पर ही हमारा जो भी रिएक्टेंट है वो यहाँ पर आकर हमारा अटैच होगा और नई उसमें चेंज कर देगा। तो इसे हम क्या बोलेंगे? प्रोटीन विद एक्टिव साइट, उन्हें हम क्या बोलते हैं? एंजाइम्स बोलते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आया हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इतना ज़्यादा आपके सिलेबस में है नहीं, ठीक है, बट मैं समझाने की इसलिए कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि आपको ये चीज़ आसान हो जाएगी, ठीक है। तो प्रोटीन्स आपको समझ में आ गए। अमाइनो एसिड्स के क्या होते हैं? लॉन्ग चेन, जब बहुत सारे अमाइनो एसिड जुड़ जाते हैं तो उन्हें हम क्या बोल देते हैं? प्रोटीन बोल देते हैं, ठीक है। तो ये हमारे प्रोटीन्स होते हैं, वही हमारे एंजाइम का फॉर्मेशन करते हैं। अब अब बात आती है कि जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो अपना Nutrition कैसे ले रहे हैं, ये मैंने बता दिया, ऑटोट्रॉफिक और हेटरोट्रॉफिक होते हैं। तो जो ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स हैं एक्चुअल में उनके अंदर क्या होता है क्या नहीं होता वो सब हम Autotrophic Nutrition के अंदर देखने वाले हैं, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट टॉपिक आता है Autotrophic Nutrition, ठीक है। तो Autotrophic Nutrition ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा एक टॉपिक है। तो Autotrophic Nutrition ये मतलब आ, क्या है यहाँ पर कि ऑटो का मतलब है सेल्फ, सेल्फ मतलब कि वो अपना खाना क्या बना रहे हैं, खुद बना रहे हैं, अपने आप को खुद Nutrition प्रोवाइड कर रहे हैं। और इसका एक मैंने टिपिकल एग्जांपल दिया आपको ग्रीन प्लांट्स, ठीक है। इसके अलावा भी और एग्जांपल है वो मैं देखूंगा। तो ग्रीन प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स के अंदर क्या होता है, ग्रीन प्लांट्स के अंदर एक प्रोसेस होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेसिस। ग्रीन प्लांट के अंदर एक प्रोसेस होती है जिसे हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। अब फोटोसिंथेसिस को हम क्या करेंगे, ब्रेक करते हैं इस वर्ड का मतलब समझने के लिए। फोटो का मतलब क्या होता है, फोटॉन्स का बेसिकली यूज़ होता है सनलाइट के लिए, ठीक है, यूज्ड फॉर सनलाइट। और सिंथेसिस का आपको मतलब पता ही है, कोई भी चीज़ बनाना, ठीक है, टू मेक। तो सनलाइट की प्रेजेंस में यहाँ पर हमारा कुछ बन रहा है, ठीक है, ये फोटोसिंथेसिस हमारी प्रोसेस के अंदर हो रहा है। अब क्या बन रहा है भाई सन, सनलाइट के अंदर, हमें तो पता नहीं क्या बन रहा है। तो सनलाइट के अंदर यहाँ पर हमारी एक इंपॉर्टेंट चीज़ बनती है, वो है हमारे कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। अब ये कार्बोहाइड्रेट्स हमारे सनलाइट की प्रेजेंस में बनते हैं। अब ये कार्बोहाइड्रेट ही आपके एनर्जी के लिए ज़रूरी होते हैं, ठीक है। आपने नाम सुना होगा ग्लूकोज का, ग्लूकोज तो सबने सुना होगा, ठीक है, ऐसा नहीं है कोई भी नहीं होगा जिसने ग्लूकोज नहीं सुना होगा।
तो ग्लूकोज भी क्या है, ग्लूकोज भी एक हमारा कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है। आप कार्बोहाइड्रेट कैसे याद रख सकते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स को हम कभी-कभी कार्ब भी बोलते हैं। कार्बोहाइड्रेट होते क्या है पहले ये देखते हैं हम। जैसे हमने प्रोटीन्स देखा था वैसे कार्बोहाइड्रेट्स देखते हैं। तो देखिए कार्बोहाइड्रेट को ब्रेक करो, क्या दिखता है, कार्बन, हाइड्रोजन, ठीक है, और एक इसमें ऑक्सीजन होता है। तो वो कंपाउंड जिनके अंदर हमारा कार्बन हो, हाइड्रोजन हो और ऑक्सीजन हो, ठीक है, वो आप कह सकते हैं कि कंबाइन होकर के हमारे कार्बोहाइड्रेट्स का फॉर्म करते हैं, ठीक है। हालांकि इसमें काफ़ी एक्सेप्शन है, वो आप आगे जा कर के देखेंगे जब आप बायोकेमिस्ट्री देखेंगे या बायोमोलिक्यूल्स आप देखेंगे इलेवेंथ में। तो देखिए कार्बोहाइड्रेट हमारे डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। मोनोसैक्राइड हो सकते हैं, डाइसैक्राइड हो सकते हैं, पॉलीसैक्राइड हो सकते हैं, ओलिगोसैक्राइड्स हो सकते हैं। अभी तो आपके यहाँ पर सिर्फ कार्बोहाइड्रेट है, वो भी ज़्यादा डिटेल में नहीं है, तो ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। कार्बोहाइड्रेट बस इतना याद रखिए कि आपकी एनर्जी के लिए ज़रूरी होते हैं, एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट। तो हालांकि फ़ैट भी आपको एनर्जी प्रोवाइड कर सकता है और इनफैक्ट फ़ैट आपको ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करता है एज़ कंपेयर टू कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन्स, तो इसलिए, और वो हमारे लिपिड्स और इन सब का बना रहता है, ठीक है। तो तीन हमारी चीज़ हो गई, मैंने आपको बताया था, प्रोटीन बताए, ठीक है, फैट बताए और कार्बोहाइड्रेट बताए। उन दोनों चीज़ों का भी डब्बे में बंद करके अलग फेंक दो। अभी तो हम कार्बोहाइड्रेट की बात कर रहे हैं। तो ये जो कार्बोहाइड्रेट है ये हमारा किससे बनते हैं, फोटोसिंथेसिस के थ्रू बनता है। अब कौन सा कार्बोहाइड्रेट बन रहा है यहाँ पर, हमारा यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट बन रहा है ग्लूकोज, ठीक है। इन्हें हम शुगर्स भी कह देते हैं, ठीक है, मोनोसैक्राइड्स में जब शुगर भी कह देते हैं इन्हें हम कार्बोहाइड्रेट्स को। तो ग्लूकोज हमारा यहाँ पर बन रहा है अभी फोटोसिंथेसिस के अंदर। अब इस ग्लूकोज को ही क्या कर लेते हैं भाई, प्लांट्स बना रहे हैं, प्लांट अपने अपने लिए यूज़ भी कर लेते हैं, और फिर जब हम प्लांट्स को खाते हैं, ठीक है, हेटरोट्रॉफिक, जब हम हेटरोट्रॉफिक हैं, हम प्लांट्स को खा लेते हैं, तो ये ग्लूकोज हमारे अंदर भी आ जाता है, हम इसे यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी ये बात हो गई। अब जो फोटोसिंथेसिस है ये हमारी दो टाइप की हो सकती है, ठीक है। हालांकि आपके सिलेबस में इतना ज़्यादा दे नहीं रखा है शायद इतना डीप में, बट फिर भी एक याद रखने के लिए, क्योंकि देखिए हम हमारा मोटिव नॉलेज के लिए पढ़ना भी है, सिर्फ मार्क्स के लिए नहीं। ऑब्वियसली मार्क्स के लिए भी पढ़ना है, बट नॉलेज साथ के साथ नॉलेज भी होनी चाहिए। तो जो फोटोसिंथेसिस है हमारी प्रोसेस, वो हमारी दो टाइप की हो सकती है। पहली हमारी ऑक्सीजेनिक, ठीक है, in the presence of oxygen, और दूसरी हमारी ए ऑक्सीजेनिक, मतलब कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में नहीं होना, ठीक है। अब अगर ऑक्सीजेनिक होगी तो क्या डिफरेंसेस आएंगे और एन ऑक्सीजेनिक होगी तो क्या डिफरेंसेस आएंगे, क्या हमारी आ, क्या बोल सकते हैं आप कि क्या हमारी रिएक्शंस होंगी, वो हमें देखना है यहाँ पर, ठीक है। बहुत ही ईजी और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये।
देखिए, पहला तो हम फोटोसिंथेसिस को दो पार्ट में देख लेते हैं। पहला हमारा आता है ऑक्सीजेनिक, ठीक है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, और दूसरा हमारा ए ऑक्सीजेनिक। तो जो हमारी ऑक्सीजेनिक होती हैं, इसकी हमारी रिएक्शन क्या होती है, इसके अंदर ऑक्सीजेनिक के अंदर हमारा six molecules of C O two plus six H two O, ये आपकी बुक में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे स्पेस कम है तो मैं ऐसे बना देता हूँ, Gibbs C six H twelve O six plus six O two, ये आपकी रिएक्शन है किसकी, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस की, मतलब कि ऑक्सीजन की, आ, कह सकते हैं आपकी ऑक्सीजन यहाँ पर हमारी फॉर्म हो रही है, ठीक है, जिसके अंदर आपको ऑक्सीजन मिल रही है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में नहीं, ऑक्सीजन आपको यहाँ पर मिल रही है, ठीक है। तो ये आपकी ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस हो गई, जिसके अंदर बाय प्रोडक्ट आपको क्या मिला, ऑक्सीजन मिल गई, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे कुछ चीज़ें यूज़ होती हैं। सबसे पहला है हमारा क्लोरोफिल, ठीक है, और दूसरी है हमारी सनलाइट, क्योंकि मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि सनलाइट मतलब फोटोन का मतलब क्या है कि सन के प्रेजेंस में हो रहा है। दूसरा आता है हमारा ए ऑक्सीजेनिक, एनऑक्सीजेनिक। एनऑक्सीजेनिक की जो हमारी रिएक्शन है वो कैसी होती है, six C O two plus twelve H two S, यहाँ पे ओ की जगह क्या आ जाता है, सल्फर आ जाता है, ठीक है। और फिर गिब्स, ये हमें क्या देता है, C six H twelve O six plus twelve S. तो आपने देखा कि ये चीज़ें हमें यहाँ पर मिल गई। अब ये जो C six H twelve O six है ना, यही हमारी क्या है, यही हमारी ग्लूकोज है, ठीक है। आपको प्रॉपर दिखाई हाँ दे रहा है। तो यही हमारी क्या है, ग्लूकोज है। और यहाँ पर ये जो C six H twelve O six बना है, यही हमारी यहाँ पर क्या है, ये भी हमारी ग्लूकोज है। तो हमने देखा ये हमारी एनऑक्सीजेनिक है। एनऑक्सीजेनिक के अंदर जो बाई प्रोडक्ट है वो हमारी क्या है, सल्फर है। ऑक्सीजन आपको यहाँ पर नहीं देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। शायद आपको क्लियर ना हो, यहाँ पर लिख देता हूँ ट्वेल्व एस, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर सल्फर देखने के लिए मिलेगा। वहीं पर अगर आप ऑक्सीजनिक की बात करते हैं तो आपको क्या देखने के लिए मिलेगी, यहाँ पर ऑक्सीजन देखने के लिए मिलेगी। आपको याद कौन सी करनी है रिएक्शन, आपको याद सिर्फ ये वाली करनी है, ये वाली याद नहीं करनी। तो मैंने लिखी क्यों है, मैंने लिखी इसलिए ताकि आपको एक डिफरेंस बता सकूँ, ठीक है। अब ये वाली जो रिएक्शन है ये आपको देखने के लिए मिलेगी ग्रीन प्लांट्स के अंदर, ठीक है। बाकी आपके जो ये है ब्लू ग्रीन एल्गे हैं, ठीक है, उनके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। एल्गे के अंदर, ब्लू ग्रीन एल्गे के अलावा आपको फ्लोरल बर्ड्स के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी, डायटम्स, डायनाफ्लैजिलेट्स, बहुत बहुत सारे आपकी स्पीसीज़ हैं जिनके अंदर आपको देखने के लिए मिलेगी ऑर्गेनिजम्स के अंदर। फिर ये जो हमारी एनऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस है ये आपको देखने के लिए मिल जाएगी ग्रीन ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया, ठीक है। तो ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया के अंदर देखने के लिए आपको ये मिल जाएगी, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया के अंदर आपको ये देखने के लिए मिल जाएगी। तो मतलब कुछ स्पेसिफिक टाइप ऑफ बैक्टीरियाज हैं जिनके अंदर आपको ये वाली फोटोसिंथेसिस देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। आपकी बुक के अंदर भी इस बात का जिक्र है, बट उसे एलेबोरेट नहीं कर रखा, वो मैंने आपको प्रॉपर यहाँ पर समझा दिया है। आपको याद क्या करना है, आपको ये रिएक्शन याद करनी है और ये रिएक्शन याद नहीं करनी, ये ये रिएक्शन घोल करके पी जानी है, ठीक है, सिर्फ याद ही नहीं करनी क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। Six C O two plus six H two O gives C six H twelve O six plus six O two, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये आपकी ग्लूकोज बन गई, ये आपकी ऑक्सीजन बन गई। It means कि आपने कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ करा और वाटर का यूज़ करा और उससे आपने ग्लूकोज का फॉर्मेशन कर लिया जो कि एक कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देख लिया। अब ये होती कैसे है प्रोसेस, वो देखना हमें यहाँ पर ज़रूरी है। देखिए आपकी बुक के अंदर इस प्रोसेस के हमारे तीन स्टेप दे रखे हैं, ठीक है। नंबर वन स्टेप के अंदर आपका आता है कि एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट, ठीक है, absorption of light by the chlorophyll. Chlorophyll क्या है सबसे पहले ये देखना है, ठीक है। अम, कुछ नहीं है क्लोरोफिल, जो आपकी मान लीजिए ये आपकी लीफ है, ठीक है, तो लीफ के ऊपर ही हमारे कुछ क्लोरोप्लास्ट, हमारे कुछ एक ऑर्गेनेली प्रेजेंट होती हैं सेल्स के अंदर, उनके अंदर ही हमारे ग्रीन कलर के, ब्लू ग्रीन कलर का एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है, एक कलर प्रेजेंट होता है, ठीक है। आपको पता है इसी क्लोरोफिल की वजह से जो हमारे प्लांट्स हैं ना, उनका कलर हमारा ग्रीन होता है, ठीक है। अब आप कहेंगे भाई हमने तो और भी प्लांट्स देखे हैं जिनका कलर रेड हो जाता है पत्तियों का, जिनका ऑरेंज हो जाता है, बाकी तो सिर्फ क्लोरोफिल पिगमेंट ही नहीं प्रेजेंट होता, बाकी भी पिगमेंट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ज़ैंथोफिल, कैरोटेनॉइड, बाकी भी पिगमेंट्स हैं, वो अभी आपको नहीं पढ़ने। आप नेक्स्ट क्लास में जब जाएंगे तो फोटोसिंथेसिस आपका पूरा एक चैप्टर है, ठीक है। यहाँ पर आपको फोटोसिंथेसिस एक छोटा सा टॉपिक है, वहाँ पर आपका एक चैप्टर है, तो वहाँ पर आप देखेंगे। तो अभी तो मैं जितना बताता हूँ उतना आपको याद रखना है कि जो ग्रीन कलर है वो हमारा क्लोरोफिल पिगमेंट की वजह से आता है, ठीक है। अब यही जो क्लोरोफिल पिगमेंट है इसके ऊपर क्या होती है कि लाइट गिरती है, ठीक है, सनलाइट की वजह से, सनलाइट जो है हमारी सन की तरफ से लाइट इसके ऊपर गिरती है, ठीक है। अब यही इसी की वजह से क्या होता है कि ये जो हमारी केमिकल, ये जो हमारी सन सनलाइट से हमारी सन एनर्जी आ रही है, ठीक है, सोलर एनर्जी जो हमारी आ रही है, उसको ये हमें कन्वर्ट करके दे देता है केमिकल एनर्जी में, ठीक है। अब केमिकल एनर्जी हमारा अब आगे जाके पढ़ेंगे एटीपी, एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, ये एक हमारा केमिकल एनर्जी की फॉर्म है, ठीक है, एनर्जी करेंसी भी इसे हम बोलते हैं ऑफ सेल। तो ये इस फॉर्म में हमारा सोलर एनर्जी को इस फॉर्म में हमारा कन्वर्ट कर देते हैं। उसके बाद इसके अंदर और, और क्या हो रहा था, हमने क्या देखा कि जो हमारा सी ओ टू था, सी ओ टू का हमारा क्या हो रहा था, रिडक्शन हो रहा था कार्बोहाइड्रेट के अंदर। कार्बोहाइड्रेट क्या आती है हमारी glucose, C six H twelve O six, ठीक है, रिडक्शन हमारा यहाँ पे हो रहा था। अब बात आती है कि रिडक्शन क्या होता है भाई, ठीक है, रिडक्शन क्या है कि removal of, removal of oxygen ही हमारा क्या है, रिडक्शन हो जाता है। देखिए दो चीज़ें आती हैं, एक होता है रिडक्शन और एक होता है ऑक्सीडेशन। तो रिडक्शन क्या है कि ऑक्सीजन को हटा दो, रास्ते से हटा दो ऑक्सीजन को, ठीक है, और ऑक्सीडेशन क्या है कि भाई रास्ते में लगा दो ऑक्सीजन को, तो वो ऑक्सीडेशन हो गया, ठीक है। तो रिडक्शन क्या है, रास्ते से हटा दो ऑक्सीजन को, और ऑक्सीडेशन क्या है, रास्ते में लगा दो ऑक्सीजन को, ठीक है। अब ये कंपैरेटिव बेस में होता है, ठीक है। आप कहेंगे भाई यहाँ पे भी तो ऑक्सीजन लगी हुई है, ये कंपैरेटिव बेस में मैं कैसे कह रहा हूँ, यहाँ पर आपको कोई भी हाइड्रोजन देखने के लिए नहीं मिलेगी, ठीक है, बट यहाँ पर आप क्या देखने के लिए मिल रहे हैं, मिल रही है आपको हाइड्रोजन देखने के लिए मिल रही है। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने ऑक्सीजन को तो नहीं हटाया, ठीक है, इन्होंने क्या करा, हाइड्रोजन को लगा दिया। तो दोनों ही चीज़ें रिडक्शन है, चाहे आप, अ, भाई ऑक्सीजन को हटा दो या फिर हाइड्रोजन को लगा दो, दोनों ही चीज़ें हमारा रिडक्शन का काम करती हैं। तो आपने यहाँ पे, अ, ऑक्सीजन को तो हटाया नहीं, बल्कि आपने हाइड्रोजन को लगा दिया, ठीक है, ऑक्सीजन तो कम मात्रा में लगी है ना, अ, हाइड्रोजन को लगा दिया आपने, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा, रिडक्शन हो गया। हाँ, तो ये आपका, अ, थर्ड स्टेप आ गया। तो आप एक बार बुक भी इसमें प्रेफर कर सकते हैं, बुक से एक रीडिंग आप कर सकते हैं, शॉर्ट रीडिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी आपके लिए, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं आपके एक स्ट्रक्चर की, जो कि आपकी बुक के अंदर भी दे रखा है, ठीक है, इसे हम डिस्कस करते हैं। तो आपकी बुक के अंदर ये स्ट्रक्चर आपने देखा होगा, ये बिल्कुल दे रखा है। तो इसके अंदर आप देखेंगे कि यहाँ पर ये हमारी मिड रिब है, ठीक है, लीफ की ये हमारी मिड रिब है, और ये आपका, अ, लेमिना, लेमिना और लीफ ब्लेड है। फिर उसके बाद ये हमारी वेन्स दे रखी हैं। तो यहाँ पर आपको एक टिश्यू, टिश्यू मैंने अभी आपको बताया था कि टिश्यू क्या होता है, तो टिश्यूज़ का हमारा यहाँ पे बंडल देखने के लिए मिलता है, ठीक है, बंडल, अ, सा देखने के लिए मिलता है। ऊपर वाला हमारा इसमें क्या देख, अ, दिखा रखा है आपके यहाँ पे शो कर रखा है, ऊपर वाला हमारा फ्लोएम शो कर रखा है और नीचे वाला हमारा जाइलम शो कर रखा है, ठीक है। तो ये दोनों ही हमारे क्या है, टिश्यूज़ हैं, प्लांट टिश्यू हैं, ठीक है। जो मैंने एपिथेलियम कनेक्टिव टिश्यू और मसल वसल वो सब बताया था ना, वो सब तो एनिमल्स की थे, ये हमारे किसके देख रहे हैं, प्लांट्स के देख रहे हैं, ठीक है। तो जो फ्लोएम है, फ्लोएम हमारा एक टिश्यू है और ये क्या करता है, इसका काम होता है हमारा जो फूड है उसे कैरी करना, ठीक है, इसका ये ट्रांसपोर्ट करता है, अ, प्लांट्स के अंदर। और जाइलम का काम क्या है, वाटर।
ठीक है, तो ये वाटर का ट्रांसपोर्ट करता है। तो ये हमारे क्या हो गए, वस्कुलर बंडल हो गया यहाँ पर हमारा। इन दोनों को मिलाकर ही हम क्या बोल देते हैं, वस्कुलर बंडल, तो टिश्यूज़ का ये बंडल। और इसके बाद, इसके बाद आपके डायग्राम में के अंदर शो कर रखा है वैक्सी क्यूटिकल। वैक्सी क्यूटिकल क्या है कि एक क्यूटिकल लेयर होती है, ठीक है, वैक्सी सी लेयर होती है लीफ के ऊपर, उसे हम क्या बोलते हैं, वैक्सी क्यूटिकल। फिर उसके बाद आती है हमारी अपर एपिडर्मिस, ठीक है, सेल्स की लेयर अपर एपिडर्मिस। फिर आता है हमारा क्लोरोप्लास्ट। अभी मैंने आपको बताया था ना, क्लोरोप्लास्ट हमारा होता है, क्लोरोप्लास्ट में हमारा क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, जो कि हमारा टिपिकल ग्रीन कलर प्रोवाइड करने में हेल्प करता है। फिर उसके बाद एयर स्पेसेस हैं और फिर हमारे कुछ गार्ड सेल्स हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक क्रॉस सेक्शन था लीफ का। ये आपने डायग्राम देखा होगा कि अगर आप लीफ का क्रॉस सेक्शन लेते हैं, कट करते हैं, तो आपको ये चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। फिर इसके बाद कुछ हमारी इसमें टिपिकल एक्टिविटीज़ हैं, वो हम देख लेते हैं, क्योंकि देखिए एक्टिविटी करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक्टिविटी से ही आपको पता चलेगा, चला था हमें भी कि जो कौन-कौन सी चीज़ें हमारी जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है उसके अंदर हमारी रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो एक्टिविटी से ही हमें पता चलने वाला है। तो आपकी बुक के अंदर तो डिफरेंट एक्टिविटीज़ दे रखी हैं, बट मैं आपको एक ब्रॉड एस्पेक्ट में और जल्दी बता देता हूँ कि क्या-क्या एक्टिविटीज़ हमारी हुई थी। तो देखिए आपको पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड हमारी ज़रूरी है फोटोसिंथेसिस के लिए, ठीक है। आपने देखा था कि हमने सिक्स सी ओ टू हमने लिया था, ठीक है। तो सिक्स सी ओ टू लिया था, it means carbon dioxide हमारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड का भी रिडक्शन कर रहे हैं भाई, ठीक है। तो अब हमारा सबसे पहला एक्सपेरिमेंट था हमारा मोल्स हाफ लीफ एक्सपेरिमेंट, ठीक है। ये मोल्स एक हमारे साइंटिस्ट हुए जिन्होंने एक्सपेरिमेंट करा, इन्होंने इसकी इंपॉर्टेंस देखने के लिए करा। इन्होंने क्या करा, बहुत सिंपल सा, कुछ भी नहीं करा, लीफ थी, लीफ को इन्होंने क्या करा, ये आधी लीफ को जार के अंदर बंद कर दिया, ठीक है। जार के अंदर बंद करके इन्होंने क्या करा, यहाँ पे के ओ एच डाल दिया। के ओ एच ने क्या करा, के ओ एच ने हमारी सी ओ टू के साथ रिएक्ट कर लिया। सी ओ टू के साथ रिएक्ट करके जितनी भी अंदर C O two, C O two थी उसे ख़त्म कर दिया। सी ओ टू यहाँ पर ख़त्म हो गई तो क्या हुआ कि एब्सेंट ऑफ सी ओ टू, ठीक है। कंडीशन हमारी कैसी हो गई कि सी ओ टू हमारी एब्सेंट हो गई यहाँ से, ठीक है। अब सी ओ टू एब्सेंट है तो क्या इतने पार्ट में लीफ के फोटोसिंथेसिस होगी? नहीं होगी, ठीक है, फोटोसिंथेसिस नहीं होगी। तो इतने पार्ट में फोटोसिंथेसिस नहीं होगी लीफ के। तो अब हमें कैसे पता चलेगा फोटोसिंथेसिस हुई या नहीं हुई? हम क्या करेंगे, जो हमारा स्टार्च है, स्टार्च, स्टार्च क्या है, स्टार्च भी ग्लूकोज की तरह ये कार्बोहाइड्रेट है। इस फॉर्म में हमारी जो एनर्जी, आप बोल सकते हैं ग्लूकोज इस फॉर्म में हमारा स्टोर होता है प्लांट्स के अंदर, ठीक है। तो अगर फोटोसिंथेसिस हुई होगी तो ये भी बना होगा, है ना भाई, क्योंकि ग्लूकोज की इसी फॉर्म में स्टोर होता है। तो अगर नहीं हो, नहीं हुई होगी तो नहीं बना होगा। अब इस, कैसे पता करें ये बना नहीं बना, तो अगर ये बनता है ना तो ये हमारा आयोडीन टेस्ट देता है, आयोडीन पॉजिटिव टेस्ट देता है, और अगर नहीं बनता तो नेगेटिव टेस्ट आएगा। तो ये क्या होगा कि हम इसके ऊपर आयोडीन टेस्ट करके देखेंगे स्टार्च के ऊपर, और ये यहाँ पर यूजुअली देखने के लिए क्या मिला मोल साहब को, ये देखने के लिए मिला नेगेटिव। It means कि यहाँ पर स्टार्च बना ही नहीं इतने पोर्शन में, it means photosynthesis हुई नहीं। और फोटोसिंथेसिस क्यों नहीं हुई, क्योंकि हमारी यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट नहीं थी। तो इसलिए हमें पता चल गया कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। मोल साहब ने करा था हमारे एक्सपेरिमेंट। तो ये हमारी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। फिर इसके बाद हमारा वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट भी आता है, ठीक है। आप अपनी बुक के अंदर भी देख सकते हैं, मैच कर लीजिएगा कौन सा एक्सपेरिमेंट कहाँ पर है। इसके बाद क्या हुआ, एक आपका आता है वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट, ठीक है। ये सिर्फ मैं आपको इंटरेस्ट के लिए, लिए पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको इंटरेस्ट आ रहा हो तो आप सुनिएगा, नहीं तो जितना आपकी बुक में दे रखा है उतना पढ़ के आप छोड़ सकते हैं, अगर आपको नॉलेज की ज़रूरत नहीं है तो, ठीक है। अगर आपको जानने की इच्छा है तो आप सुनिए और रुकिए, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। नेक्स्ट आपका आता है वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट। इसके अंदर देखिए क्या होगा, वेरीगेटेड लीफ एक्सपेरिमेंट के अंदर क्या हो, क्या करा इन्होंने, एक लीफ ली, ठीक है। लीफ के अंदर इन्होंने यहाँ पे इन्होंने पेपर लगा दिया, ठीक है, पेपर लगाया यहाँ पे इन्होंने। अब मैंने आपको बताया था अभी, अ, मैंने अभी आपको बताया नहीं है, डिस्कस नहीं करा है, स्टोमेटा एक स्ट्रक्चर मैंने अभी आपको नहीं बताया, ठीक है। स्टोमेटा का, अ, फंक्शन क्या है और स्टोमेटा का हमारा मतलब क्या है, वो इसी एक्सपेरिमेंट के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। तो देखिए स्टोमेटा जो आपका होता है वो कुछ हमारा इस टाइप का ऑर्गन, अ, इस टाइप का स्ट्रक्चर आप कह सकते हैं होता है, ठीक है। अब इसके अंदर हमारा क्या होता है, डायग्राम आप देख रहे होंगे, ठीक है। तो इसके अंदर आपको क्या होता है कि ये जो स्ट्रक्चर होता है ये एक ओपन पोर लाइक स्ट्रक्चर होता है स्टोमेटा, ठीक है। ओपन पोर मतलब कि इसी के थ्रू हमारी कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जाती है और इसी के थ्रू हमारी, अ, जो ओ टू है वो हमारी बाहर आती है, ऑक्सीजन हमारी बाहर आती है प्लांट से। और इसी के थ्रू जो हमारा ट्रांसपिरेशन होता है ना, मतलब कि, अ, वाटर का अंदर जाना और आना, बाहर आना, बेसिकली अंदर तो कहाँ जाएगा, अ, बाहर आना ही हमारा वाटर का, वो भी हमारा इसी स्टोमेटा के थ्रू ही होता है, ठीक है। मतलब कि पूरा जो एक तरह से ये नाक मान लो, ठीक है, आप इनकी, अ, प्लांट्स की क्या मान सकते हैं, नोज़ मान सकते हैं आप, ठीक है, प्लांट की नोज़ मान सकते हैं। अब ये जो नोज़ है इसी के थ्रू हमारी, अ, जो सी ओ टू है वो बाहर आ रही है, सी ओ टू अंदर जा रही है, ठीक है, ओ टू बाहर आ रही है। तो अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने ब्लैक पेपर लगा दिया, ठीक है। और ये स्टोमेटा का कुछ हमारा स्ट्रक्चर ऐसा होता है। अभी मैं दो चार बातें और बताऊंगा स्टोमेटा के बारे में। तो इन्होंने क्या करा, इस स्टोमेटा को ही बंद कर दिया, ठीक है। अगर मैं आपकी नाक बंद कर दूं तो क्या होगा, नाक बंद कर दूंगा तो आप सांस नहीं ले पाएंगे, ठीक है। तो ऐसे ही प्लांट के साथ हुआ भाई, उस वो क्या नहीं कर पाया, वो सी ओ टू नहीं ले पाया, ठीक है, सी ओ टू अंदर गई नहीं, सी ओ टू नहीं गई अंदर तो क्या नहीं हुआ, स्टार्च फॉर्म नहीं हुआ, ठीक है, स्टार्च हमारा फॉर्म नहीं हुआ। स्टार्च फॉर्म नहीं हुआ तो क्या हुआ, नेगेटिव आयोडीन टेस्ट आया, ठीक है। नेगेटिव आयोडीन टेस्ट आया तो क्या हुआ, हमें पता चल गया कि भाई यहाँ पे स्टार्च नहीं बना, फोटोसिंथेसिस हुई नहीं, तो इसलिए सी ओ टू क्या है, ज़रूरी है, ठीक है। इसके बाद बहुत ही फेमस एक्सपेरिमेंट आपका आता है प्रिस्टले, और ये तो मुझे लगता है आपको छोड़ना ही नहीं चाहिए, ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही ज़रूरी भी है। प्रिस्टले एक्सपेरिमेंट काफ़ी बार पूछा भी जाता है, ठीक है, आपकी बुक के अंदर भी दे रखा है ये।
किस ढंग से दे रखा है वो आप देख लीजिएगा, ठीक है, बट मैं अपने ढंग से बताऊंगा। उससे पहले मैं स्टोमेटा के बारे में दो चार बातें बता देता हूँ। जो आपका स्टोमेटा है ना, ये स्टोमेटा अब ऐसा तो नहीं कि, अ, आपकी जो नाक है अगर वो हर समय खुली रहेगी। मान लीजिए कहीं पर कोई टॉक्सिक चीज़ें हैं, ठीक है, अब जैसे कोरोना का चल रहा है, ठीक है, कोरोना वायरस का चल रहा है, अ-, अगर आप अपनी नोज़ को कवर नहीं करेंगे तो बहुत सारी हार्मफुल चीज़ें आपकी नो-, नोज़ के अंदर जा सकती हैं, बहुत सारे पैथोजेंस आपकी नोज़ के अंदर जा सकते हैं। तो it means कि एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म होना चाहिए हर चीज़ को रेगुलेट करने के लिए। तो अब देखिए क्या होता है कि, अ, जो स्टोमेटा है वो स्टोमेटा नॉर्मल कंडीशंस में हमारा ऐसा रहता है भाई, बट कई बार क्या होता है कि बहुत ज़्यादा तेज़ लाइट की वजह से, अ, बहुत सारा वाटर इसी पोर से हमारा बाहर आ जाता है, ठीक है, और ए-, इस कंडीशन में डिहाइड्रेशन होने लगती है प्लांट के अंदर, उसके अंदर वाटर लेवल हमारा डाउन चला जाता है, ठीक है। अब प्लांट ने देखा भाई मुझे तो ये चीज़ों से बचने के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, तो उसने, उसने क्या करा, उसने अपनी जो ये, अ, सेल्स थी साइड वाली, ये फ्लैसिड हो गई, ठीक है। मान लीजिए पहले ये फूली हुई थी, ऐसे थी, ठीक है, उसके बाद जब इनसे पानी निकल गया तो ये हमारी फ्लैसिड हो गई, ऐसे हो गई। तो अब क्या हुआ, अब पोर जो था, जो बीच में पोर था वो क्या हुआ, बंद हो गया, ठीक है। पहले पोर हमारा ओपन था। तो स्टोमेटा भी हमारा कुछ ऐसा ही करता है कि पहले इसके अंदर वाटर फिल्ड रहता है, तो ये जो स-, अ, साइड वाली जो सेल्स हैं इन्हें हम बोलते हैं गार्ड सेल, ठीक है। तो क्योंकि ये हमारी जो पोर है उसे क्या कर रही है, गार्ड कर रही है, ठीक है। जब कहीं आप शादी में भी जाते हैं तो आपने देखा होगा ना, दो गार्ड ऐसे साइड में खड़े रहते हैं, ठीक है। अ, कहीं भी आप जाएंगे तो आपको दो गार्ड ऐसे साइड में खड़े होने के लिए मिलेंगे। तो ऐ-, इसीलिए इसी, अ, को हमने क्या बोलते हैं, गार्ड सेल, क्योंकि ये इस जो एंट्री है इसे क्या कर रही है, गार्ड कर रही हैं। तो यहाँ पर आपको, अ, ये जो गार्ड सेल है इनके अंदर जब पानी होता है तो ये स्वेल कर जाती है ऐसे, ठीक है, वाटर फिल्ड होता है। और जब ये फ्लैसिड हो जाती है, मतलब वाटर निकल जाता है इनसे, तो ये हमारी क्या हो जाती है, ऐसे वो अटैच हो जाती है, पोर को वो क्लोज कर देती हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर था, और ये कैसे हमारा रेगुलेट होता है, रेगुलेटरी मैकेनिज्म क्या है वो मैंने आपको बता दिया यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं प्रिस्टले साहब का एक्सपेरिमेंट, बहुत ही important experiment, Priestley experiment. Priestley experiment आप देखेंगे तो क्या, अ, क्या करा था इन्होंने कि इन्होंने सबसे पहले देखा, इन्होंने एक माउस रखा, ठीक है, माउस मतलब चूहा, ठीक है, चूहा रखा और एक यहाँ पर इन्होंने कैंडल बर्न कर दी। तो इन्होंने क्या देखा कि कैंडल भी जल रही है, चूहा भी जिंदा है, कोई दिक्कत नहीं, सब बढ़िया चल रहा है, ठीक है। कैंडल क्यों जल रही है? क्योंकि आपको पता है कि कंबशन के लिए आपको क्या चाहिए, कोई भी चीज़ जलाने के लिए आपको क्या चाहिए, केमिस्ट्री में पढ़ा ही होगा आपने, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है कंबशन के लिए, ठीक है। और माउस को भी क्या चाहिए, माउस को भी ऑक्सीजन चाहिए, वो भी एटमॉस्फेयर से मिल रही है, माउस सी ओ टू हमारी छोड़ रहा है, वो भी एटमॉस्फेयर में जा रही है, कोई दिक्कत नहीं, सर्वाइव कर रहा है, कैंडल भी जल रही है। इन्होंने क्या करा, इन्होंने इस पूरे सिस्टम को एक जार के अंदर बंद कर दिया, पूरे सिस्टम को। अब पूरे सिस्टम को एक जार के अंदर बंद कर दिया तो उससे क्या हुआ कि जो ऑक्सीजन है उसकी सप्लाई तो कट हो गई, ठीक है, और जो भाई चूहा है वो तो सांस लेता रहेगा ना, सी ओ टू बाहर निकालता रहेगा, बट ऑक्सीजन तो है ही नहीं। तो अल्टीमेटली क्या होगा कि सी ओ टू की कंसंट्रेशन तो अंदर क्या कर जाएगी, इंक्रीज़ करेगी, और ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन हमारे यहाँ पर डिक्रीज़ कर जाएगी। तो जिसकी वजह से हमारा जो चूहा है उसकी बेचारे की डेथ हो जाएगी, ये इसकी डेथ हो गई, मर गया ये बेचारा, ठीक है। और जो हमारी कैंडल है ये भी हमारी बुझ जाएगी, एक्सटिंग्विश हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इसे भी ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। तो ये इनका ऑब्जर्वेशन आया कि भाई पहले तो कुछ नहीं हो रहा था, नेक्स्ट टाइम हमने देखा तो ऐसा हो गया। अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने अपने नेक्स्ट स्टेप के अंदर एक पौधा, एक मिंट का पौधा इन्होंने अंदर रख दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट कंडीशन देखते हैं क्या करा इन्होंने। मिंट का प्लांट इन्होंने अंदर रख दिया। अब हम पढ़ के आए हैं भाई मिंट अंदर रख दिया है तो मिंट क्या करने लगेगा, प्रोसेस नोन एज फोटोसिंथेसिस, ठीक है भाई। ये इनका पूरा सेटअप था। इसके अंदर यहाँ पे छोटा सा एक चूहा बैठा हुआ है, ठीक है, आप देख सकते हैं कैसा चूहा है ये, चूहा बैठा हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे आ, क्या था, इनकी कैंडल रखी हुई थी, ठीक है, कैंडल रखी हुई थी जो कि हमारी जल रही थी कैंडल। और यहाँ पर हमारा क्या है, यहाँ पर इन्होंने एक प्लांट रख दिया, ठीक है, प्लांट इन्होंने रख दिया यहाँ पे। तो अब इन्होंने क्या देखा, देखिए कि ये रखने के बाद माउस जो है वो भी सर्वाइव कर गया, कैंडल भी हमारी नहीं बुझी। क्यों नहीं बुझी, कारण क्या था, देखिए ये जो माउस था ये हमारा सीओ ऑक्सीजन का यूज़ कर रहा था और सी ओ टू हमारी लिबरेट कर रहा था, ठीक है। ये जो प्लांट था ये सी ओ टू हमारी यूज़ कर रहा था और ऑक्सीजन हमारी लिबरेट कर रहा था। ये जो कैंडल थी ये सी ओ टू हमारी लिबरेट कर रही थी और ऑक्सीजन हमारी यूज़ कर रही थी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इस प्लांट ने इन दोनों की रिक्वायरमेंट को क्या कर दिया, फुलफिल कर दिया। भाई तुम दोनों को ऑक्सीजन चाहिए, मैं ऑक्सीजन दूंगा, बट मुझे क्या चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, तो तुम दोनों मुझे कार्बन डाइऑक्साइड दे देना, बात खत्म हो गई, ठीक है। प्लांट भी जिंदा रहा, माउस भी जिंदा रहा और कैंडल भी जलती रही। तो इससे क्या पता चला कि जो कंक्लूजन इन्होंने प्रिस्ले साहब ने निकाला यहाँ पे, वो ये निकाला कि जो हमारी एयर्स हैं इनका क्या रोल है किसी की सर्वाइवेबिलिटी में, और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि जो हमारी ग्रीन प्लांट की ग्रोथ है उसमें हमारा क्या इम्पोर्टेंट यहाँ पर योगदान है, ठीक है। और भी इसके अलावा हमारे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हुए थे, इन्होंने वाटर के अंदर भी डाल के देखा था, वो भी आपको सब नहीं जानने। ये भी अगर आपको अच्छा लगे एक्सपेरिमेंट्स तो आपको देखने हैं, बाकी आपकी बुक के अंदर भी ऐसे दे रखे हैं, ठीक है, उन्हें भी आप देख सकते हैं। बट काफ़ी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग हमारे एक्सपेरिमेंट्स थे।